भारतिय जुनिता पार्टी की ज्वार्खन विधानसभथ चुडाओं में करारी हार के बाद उसकी परिशानी बढ़ती नसर आ रही है एक तरफ सूबे में पहले ही इस्तीफों का दौर चल रहा है तो दूसरे तरफ बीजेपी को उसके सहीयोगियों की तरफ से भी आईना दिखाया जा रहा है जेडियों की तरफ से तो लगातार बीजेपी पर शब्द बाण छोड़े चा रही है जिससे बिहार में बीजेपी के लिए परिशानी बढ़ती नसर आ रही है लोगसबा चुनाव में जीत के बाद एंडियों में जेडियों ने शामिल होने से इंकार कर दिया था वजह थी एक से जादा मंत्री पद नहीं मिलना जिसके बाद कई मौकों पर बीजेपी और जेडियों में तलखियां सामने आई लेकिन जब से जार्खड में बीजेपी को करारी हार का सामना करना पड़ा तब से जेडियों के ये तेवर और भी तीखे हो गए है वो लगातार बीजेपी को खेर रही है दो दिन पहले बीजेपी को गटबंदन धर्म सीखने की सलहा देने के बाद अब जेडियों ने कहा कि विधानसभद चुनावू में लगातार हार और सहयूग्यों के बाहर जाने से एंडिय के अस्तित पर सवाल उठ रही है पार्टी ने बीजेपी आलाकमान के रवईये पर सवाल उठाया और जार्खन में बीजेपी की हार के लिए आदिवासी बहुले सूबे में गयर आदिवासी को सीएम बनाने के फैसले और आदिवासी विरोधी नीतियां लागू करने को जिम्मेदा ठहराया जेडियो ने कहा कि एंडिये में समबाध हीनता और समन्वे स्थापित करने की कई दलों की मांग पर ध्यान नहीं दिया जा रहा जेडियो महासाचीव के सी त्यागी ने कहा कि महराष्ट और जारकन के चुनाव परिनाम के बाद जिस प्रकार सहियोगी अलग हुए हैं उससे एंडिये के अस्तित पर सवाल उठ रहे हैं महाराष्ट विधानसभा चुनाव के बाद भाजपा ने अपने सबसे पुराने सहियोगी शिवसेना को खोया जारकन चुनाव के दौरान आजसु ने एंडिये का दामन छोड़ा एलजेपी को इस सूबे में पूछा ही नहीं गया आपको बता दे कि अकाली देल और जेडियो लगातार एंडिये में स्थिती ठीक करने पर सवाल उठा रहे हैं समन्वे स्थापत करने और समवाद हींता कम करने की लगातार मांग हो रही है मगर इस तरफ ध्यान ही नहीं दिया गया इस कारण बीजेपी आलाकमान के काम करने के तरीके पर भी सवाल उठ रहे हैं जार्खन में हार के लिए भी इत्याकी ने खुद भाजपा को जिम्मेदा ठराया उन्होंने कहा कि सीम रगुवर्दास का आपत्ती जनक विवहार वरिष्ट नेता सर्यूराय के साथ किया गया विवहार और राजनेतिक विपक्षियों को दुश्मन मानने नहीं रही सही कसर पूरी कर दी उन्होंने कहा कि जरकन की हार एक सबक है वक्त एंडिय को मजबूत करने का है अब जेडियों की तरफ से बीजेपी को सलहा भी दी जा रही है और सवाल भी उठ रही है जिसे बिहार विधान सभा चुनाव से पहले जेडियों की दबाव वाली पॉलिटिक्स के तौर पर देखना खलत नहीं होगा